हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning के नाइन ओ क्लॉक के आसपास का टाइम हो रहा था और डे था ट्यूसडे। तो यहाँ पे मैं आटा लगाने के लिए आई थी। सब्जी जो थी वो मैं सुबह ही बना चुकी थी। जब मैं उठी थी थोड़ी देर के बाद मैंने अपना मतलब किचन वगैरह के काम में लग गई थी, जैसे टी वगैरह बनाने के लिए आई थी ना, तो साथ साथ फिर मैंने सब्जी वगैरह भी बनने के लिए रख दी थी। और उस टाइम ना मेरा फ़ोन चार्ज नहीं था, फुल बैटरी लो थी, काफ़ी लो थी, आई फोर या फाइव परसेंट ही बैटरी थी, तो इसलिए फिर मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई। तो इसलिए मैंने थोड़ा सा आज लेट vlog स्टार्ट करा। और यहाँ पे मेरा आटा भी लग चुका था और मनीष भी जो थे मार्केट होकर के आए थे और लेकर के आए थे छाछ। और छाछ के साथ ये देखो अपने लिए क्या लेकर के आए थे। इनको खाना खाने के बाद मीठा खाने की इतनी ज़्यादा क्रेविंग होती है कि अपने मीठे का अरेंजमेंट करके आते हैं अगर उनको मॉर्निंग में मिल जाए तो। तो जब भी मार्केट जाते हैं, और यहाँ पे देखो हाँ, मेरे को कितनी ठंड लग रही थी। मैं अभी हैंड वॉश वगैरह करा था ना मैंने, तो उसकी वजह से मेरे को बहुत तेज़ ठंड लग रही थी। आजकल पानी जो है ना वो इतना तेज़ ठंडा सा आता है ना कि मतलब पूरी बॉडी में ना शिवरिंग स्टार्ट हो जाती है। इतना चिल्ड पानी आता है, बिल्कुल फ्रिज वाला होता है वैसा पानी आता है। तो मैंने हैंड वॉश करा था ना तो ठंड लग रही थी हाथों में। और फिर सॉक्स तो मैं ऑलवेज़ ही पैरों में पहने ही रहती हूँ, बट फिर भी बहुत ठंडी लगती है, तो हाथों को मैंने थोड़ा सा सेक लिया था। और मैं वही बता रही थी कि मनीष मॉर्निंग में जाते हैं ना, जैसे छाछ वगैरह लेने के लिए, दूध तो अभी घर पे ही आ जाता है, वरना दूध भी पहले लेकर के आते थे। अभी घर पे भैया देने के लिए आ जाते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि छाछ का तो कई बार ये होता है कि कुछ पुलाव वगैरह बने होते हैं तो छाछ नहीं लेनी होती, बट दूध तो रेगुलर बेसिस पे चाहिए होता है। तो वो भैया घर पे ही दे जाते हैं, तो उनको भी ठीक लगता है कि जाना नहीं पड़ता और मतलब अच्छा रहता है, घर पे ही मिल जाती है कोई भी चीज़, होम डिलीवर हो जाती है तो बेस्ट ही होता है। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैं गर्मा गर्म चपातियाँ सेक रही थी और मनीष अपना रेडी वेडी हो रहे थे, आज उनको जाना था ऑफिस के लिए। और मैं साथ के साथ ही रोटियाँ लगाती हूँ क्योंकि गर्मा गर्म रोटी जो होती है वो विंटर्स में खाने में मज़ा आ जाता है। और थोड़ा सा ये होता है ना कि पहले बना करके रख देती हूँ, आधा पौना घंटा वैसे चल जाती है, बट थोड़ा सा कई बार ना स्टीम वगैरह से गीली भी हो जाती है। तो जब अपना आ जाते हैं वो बिल्कुल नहा धो करके बाहर आ जाते हैं ना, तब रोटी वगैरह मैं सेकने के लिए रखती हूँ, सब्जी और आटा लगा करके रख देती हूँ। और यहाँ पे बस मेरी चपातियाँ वगैरह लग, बना चुकी थी। और फिर मेरी किचन यहाँ पे मुझे समेटनी थी, जो थोड़ा बहुत आटा एक दो रोटी का बच गया था तो वो मैंने लग, रख दिया था फ्रिज में जा कर के। वैसे तो मैं ज़्यादा आटा लगाती नहीं हूँ क्योंकि मतलब फिर मैं ना शाम का शाम को लगाती हूँ और मॉर्निंग का मॉर्निंग में लगाती हूँ। हाँ, जैसे हम ब्रंच करते हैं और बेटू स्कूल जाती है तो उसके लिए एक आधी रोटी का एक्स्ट्रा तब लगा देती हूँ, क्योंकि हमारा जो ब्रंच होता है वो कभी कभार ग्यारह बजे होता है, कई बार साढ़े दस भी हो जाता है, मतलब साढ़े दस से साढ़े ग्यारह बजे तक ही होता है। तो फिर वो भी आ जाती है, साढ़े एक बजे आ जाती है, तो फिर ज़्यादा टाइम होता नहीं है, तो इसलिए फिर मैं तब लगा देती हूँ। और वैसे शाम के लिए मैं एक साथ नहीं लगा करके रखती हूँ, शाम का फिर मैं उसी टाइम लगाती हूँ। और उसके साथ फिर मैंने यहाँ पे प्लेटफॉर्म वगैरह भी अच्छे से क्लीन कर दिया था, क्योंकि साथ के साथ क्लीन कर दो ना, नहीं तो फिर कॉकरोच वगैरह आ जाते हैं। वैसे तो विंटर है बट फिर भी मेरी हैबिट है, मैं साथ के साथ क्लीन कर देती हूँ। और यहाँ पे मैं अपने लिए छाछ लेकर के आई थी और छाछ को ना मैंने ठीक से काटा नहीं था, मतलब नाइफ़ से कट करा था ना, तो उसका जो कट था ना वो ठीक से लगा नहीं था, तो वो पूरी तरह ना ऐसे फैल करके छाछ निकली। तो सारा अभी मैंने क्लीन करा था और दोबारा से मतलब उसमें छाछ जो थी वो गिर गई थी। और उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर थोड़ा सा वो भुना हुआ जीरा था ना, मैंने अभी कुछ दिन पहले ही भून के रख लिया था, उसको भून करके पीस करके जीरा रख लिया था, क्योंकि छाछ में कर्ड कर्ड में या रायता वगैरह डालो ना रायते में तो बहुत अच्छा टेस्टी सा लगता है मुझे, तो इसलिए मैंने जीरा भून करके रख लिया था। और यहाँ पे मेरा खाना वाना बन चुका था और यहाँ पे मनीष भी नहा धो करके आ गए थे। इतनी ठंड लग रही थी, इनको देख के ही मुझे ठंड लग रही है, क्योंकि नहा करके जैसे ही बाहर निकले ना और वैसे ही मतलब इन्होंने ऊपर से कपड़े वगैरह कुछ पहने नहीं, जैकेट वगैरह नहीं पहनी, सीधा पूजा करने के लिए बैठ गए। और वहाँ पे उनकी पूजा चल रही थी और यहाँ पे मैंने गर्मा गर्म खाना लगा दिया था। खाने में मैंने बनाया था सरसों का साग, सरसों का नहीं मतलब सरसों भी थी, बथुआ भी था और मेथी भी थी इसमें, और साथ में था अमूल बटर जो कि मनीष को अच्छा लगता है मॉर्निंग के टाइम पे, तो मैंने थोड़ा सा ऐसे कट करके रख दिया था क्योंकि उनको जो है ना साग बहुत कम पसंद है। और साथ में था गाजर का अचार, चटनी, मेरी फेवरेट छाछ, और साथ में अपने लिए जो स्वीट डिश मतलब स्वीट लेकर के आए थे ना मॉर्निंग में, पेड़ा लेकर के आए थे। उनको जो मिल जाता है ना तो वो मॉर्निंग में ले आते हैं, तो वो लेकर के आ गए थे। और यहाँ पे हमारा खाना वाना चल रहा था, खाना खा रहे थे हम और थोड़ी बहुत बातें बातें भी कर रहे थे। और देखो बातें करते करते हमारा हंसी मजाक भी चल रहा है। मैं इनको बोल रही थी साग खा के तो देखो एक बार ट्राई तो करो, बट इनको ना जो हम काट करके बनाते हैं इनको वैसा अच्छा लगता है, लेकिन जैसे मैं ये पीस देती हूँ ना तो इनको मतलब अच्छा नहीं लगता, फिर ये बोलते हैं नहीं ये नहीं खाऊंगा मैं। तो ये खा रहे थे चटनी, अचार और बटर के साथ खाना। मैंने एक बार बोला एक बार ट्राई तो करो, फिर इन्होंने ट्राई करा था, ऐसे ही हल्का फुल्का लगा के खा रहे थे, बट इनको ज़्यादा पसंद था, पसंद आता नहीं है इस तरह से साग। और उसके बाद इनकी इतने फ़ोन आ रहे थे यार, मतलब खाना भी चैन से नहीं खाते। ये देखो काट रहे हैं फिर आ जाएगा, काट रहे हैं फिर आ जाएगा, जबकि अभी एक बार अटेंड भी करा था। ये देखो कितनी बार फ़ोन आ गया खाना खाते खाते। तो खाना भी ना इनको सुकून से खाने को नहीं, मतलब खाते नहीं हैं, बार बार फ़ोन पे फ़ोन आने लगते हैं। एक बार ऑफिस टाइम स्टार्ट हो जाता है ना तो फिर रेगुलर कंटिन्यू फ़ोन, मीटिंग्स और मतलब बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं। और उसके बाद खाना वाना खा के हम फ्री हो गए थे, मतलब मैं आ गई थी, मेरा तो काम अभी चलना था, मैं तो फ्री नहीं हुई थी। उसके बाद मैं यहाँ पे बर्तन वगैरह क्लीन करने के लिए आ गई थी। जो कढ़ाई वगैरह थी वो अभी मैंने नहीं निकाली थी क्योंकि उसके अंदर ना काफ़ी सारा साग रखा हुआ था, तो मैंने कहा वो बाद में फिर मैं खाली करूँगी, पहले साथ के साथ ये वाले बर्तन मैं क्लीन कर रही थी। और ये अचार वगैरह के बर्तन थे, अचार ना थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा कि उसमें ना खट्टापन ज़्यादा आ गया है, तो मैंने जो बचा हुआ अचार था ना वो मैंने फेंक दिया था। और मैंने मनीष को भी बोला था कि मुझे ना ज़्यादा खट्टा खट्टा सा फील हो रहा है, अगर आपको ना ठीक लगे तो मत खाना, बट उनको तो ठीक लग रहा था। फिर उसके बाद ना मैंने जो बचा हुआ था वो मैंने फेंक दिया था, मैंने कहा मैं दोबारा से डाल लूँगी, लेकिन उसमें ज़्यादा खट्टापन ज़्यादा दिनों का हो जाता है ना गाजर का अचार, तो वो अच्छा नहीं लगता, मतलब वो ख़राब हो जाता है। मम्मी बोलती हैं कि ज़्यादा दिन चलता नहीं है, तो इसलिए फिर मेरे को भी वही माइंड सेट है कि ज़्यादा दिन नहीं चलता, कुछ दिन का हो जाए तो फिर फेंक देती हूँ। और ज़्यादा चिकने से हो रहे थे ना ये कंटेनर, तो मैंने थोड़ा सा गर्म पानी करके इनको, इनका जो ऑयल वगैरह था वो निकाल दिया था।
और मतलब गर्म पानी से वो चिकनापन कम हो जाता है ना, तो इसलिए मैंने इनके अंदर गर्म पानी करके डाल दिया था ताकि चिकनाई वगैरह अच्छे से निकल जाए। और उसके बाद इनको दो बार मैंने क्लीन करा, क्योंकि बर्तन अच्छे से क्लीन नहीं होते ना तो फिर एक बार भी जैसे कुछ काम करते हुए बर्तन उठाओ और उसमें चिकना चिकना सा कुछ रह जाना तो फिर एकदम आ, मन ख़राब सा हो जाता है। फिर उस टाइम जो भी हम आ, खाने के लिए बैठे होते हैं तो फिर मेरा मन वैसा हो जाता है ख़राब सा, फिर मेरे को वो चीज़ खाने का मन नहीं करता। तो इसलिए बर्तनों को थोड़ा सा मैं ज़्यादा टाइम दे करके क्लीन करती हूँ। और आज मैंने विम जेल भी नहीं लिया था, मैं मतलब ऐसी ज़्यादा बर्तन थे नहीं तो मैंने विम जेल जो था वो घोला नहीं, जो पतंजलि का बार मैंने मंगवाया था ना उसी से ही मैंने बर्तन वगैरह क्लीन कर लिए थे। वैसे अच्छा है वो वाला भी, जैसे जो है ना थोड़ा सा ग्रे से कलर का आता है, उससे भी काफ़ी अच्छे से बर्तन वगैरह क्लीन हो जाते हैं। और राख और नींबू का बना हुआ है, I think उस पर राख और नींबू लिखा हुआ था, तो मुझे ये भी अच्छा लगता है ये वाला पतंजलि का जो डिश वॉशर बार आता है ना, तो इससे भी बर्तन काफ़ी अच्छे से क्लीन हो जाते हैं, बिल्कुल भी चिकनाई वगैरह रहती नहीं है। तो उसी से मैंने बर्तन क्लीन कर दिए थे यहाँ पे, और बस यहाँ पे साथ के साथ मेरे बर्तन भी क्लीन हो गए थे। हाथ के हाथ बर्तन क्लीन हो जाते हैं ना तो अच्छा रहता है। अभी देखो कितनी जल्दी जल्दी फिर भी हो गए, और जब बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर टाइम भी बहुत लगता है, ऐसे खड़े खड़े ना बैक पेन स्टार्ट हो जाता है। तो इसलिए मैं वैसे तो ट्राई करती हूँ कि ज़्यादा इकट्ठे हो ना, बट आजकल ठंड इतनी ज़्यादा है, ऊपर से ये टैप जो का जो पानी है ना इस तरह से फैल करके आता है कि पूरे मेरे ना कपड़े वगैरह गीले हो जाते हैं। प्लास्टिक वाला मैं लेकर के भी आई थी टैप एक्सटेंशन, बट वो तो एक दो दिन ही चला, उसके बाद वो टूट गया था। तो अभी मैं लोकल स्टोर से भी काफ़ी, कल भी गई थी मैं, काफ़ी जगह घूम घूम करके आई वो टैप एक्सटेंशन के चक्कर में, बट मेरे को मिला ही नहीं। इसकी किसी ने बोला कि फ़ोटो दिखा लेकर के आओ, तो मैं इसकी फ़ोटो भी लेकर के अगेन मार्केट गई यहाँ जो पास में ही है हमारे घर के। बट इसकी इसका जो नोज़ल है ना वो काफ़ी मतलब मोटा है आगे से, तो इसके अकॉर्डिंग ना कुछ भी मिल नहीं पा रहा था। और जो थोड़ा सा दूर गई थी मार्केट, वो बोल रहे थे कि आपको तो टैप लेकर के आनी पड़ेगी, अब मैं इसको <laughs> निकाल करके कैसे लेकर के जाऊँ, तो फिर मेरे को समझ नहीं आ रहा था कि अभी मैं क्या करूँ। तो फ़िलहाल मैंने ऐसे ही छोड़ दिया। तो मैंने कहा कि चलो मतलब जैसा मन होता है ना वैसे कर लेती हूँ। कई बार बहुत ज़्यादा बर्तन इकट्ठे हो जाते हैं, जैसे मन ना कर रहा हो, ठंडी भी बहुत ज़्यादा लगती है एक तो, ऊपर से पानी जो फैल करके आता है उसकी वजह से मेरे कपड़े गीले हो जाते हैं, तो ठंडी और ज़्यादा लगने लगती है। तो बाकी आज तो फिर ज़्यादा बर्तन इकट्ठे हुए नहीं थे, मैंने साथ के साथ वॉश कर दिए थे। फिर हो जाता है ना ज़्यादा बर्तन, ज़्यादा देर खड़े रहो, ज़्यादा गीला कपड़ा, तो इसलिए फिर मैंने हाथ के हाथ क्लीन कर दिए थे। और उसके बाद फिर मैंने बेड वगैरह भी अच्छे से झाड़ दिया था, और उसके बाद फिर झाड़ू वगैरह भी मैंने अच्छे से लगा दी थी। बेड सेट हो जाता है ना तो अच्छा लगता है, मतलब एक बार होता है ना खाली हो जाता है तो अच्छा लगता है, एकदम भरा भरा सा बेड लगता है। क्लीनिंग कितनी भी कर लो, लेकिन अगर बेड सेट नहीं है तो घर बिल्कुल भी क्लीन नहीं लगता है।
तो इसलिए बेड को सेट करना सबसे पहले क्लीन करना ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक बार बेडशीट झाड़ दो ना तो मतलब अच्छी फीलिंग आती है कि हाँ घर क्लीन हो गया है। और उसके बाद ये देखो मेरी बेटी की बड़ी सी डॉल, उसको हर दिन वो ना बोर हो जाती है। आज ये वाला डॉल निकाली है, कल ये वाली फेंक देगी, मतलब रख देगी ऐसी जहाँ उसके टॉयज़ वगैरह रखे रहते हैं। फिर कल उसको मन करेगा कोई और, मतलब अभी एक दो दिन खेलेगी इसके साथ, फिर उसके बाद इससे बोर हो जाएगी, फिर उसको एक दो दिन के बाद कुछ और न्यू चाहिए होगा। अभी इतना ज़िद करके वो क्ले सेट लेकर के आई थी, बट क्ले सेट से वो बहुत ही जल्दी अब बोर हो गई और उसने अब ये नई डॉल जो है वो निकाली है और यहीं पे रख दी, खेल करके आई थी तो यहीं पे उसने रख दी। और इसी के साथ बस मेरे यहाँ पे झाड़ू वगैरह भी लग चुकी थी और मैंने सारा कुछ जो भी सेट वेट करना था वो मैंने कर दिया था। और उसके बाद मैं आई थी यहाँ पे बालकनी क्लीन करने के लिए। ओ my God, जब मैंने यहाँ पे स्लीपर्स उतारे ना, बाय गॉड इतनी ठंड लग रही थी, मेरे को खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। एक तो इतना चिल्ड बर्फ़ वाला पानी, देखो पैर भी मैंने थोड़ा सा उठा रखा है, बहुत ठंड लग रही थी। जो पैरों की ठंड होती है ना एकदम सर से कनेक्टेड होती है, तो सर में बहुत तेज़ से ना ठंड लगने लगती है। मतलब मेरे को ना सर की जो नर्व्स होती है ना ऐसे चिस चिस करने लगती हैं, ठंडी लग रही थी बहुत ज़्यादा। और बालकनी को भी ना क्लीन करे हुए काफ़ी दिन हो गए थे, तो आज तो मेरे को था कि बालकनी चाहे कुछ भी हो, कितनी भी ठंड हो, मुझे क्लीन करनी है। आजकल कर नहीं रही थी मैं इसी की वजह से, क्योंकि ठंड, एक तो पानी भी बहुत ठंडा होता है और पीछे का डोर ऑलवेज़ बंद ही रहता है, तो इसलिए मैं कर नहीं पा रही थी। और बट आज मेरे को करना ज़रूरी था क्योंकि काफ़ी दिन से गंदी हो रही थी ना। जैसे झाड़ू वगैरह तो मैं रेगुलर लगाती हूँ उसमें और मॉप से मैं क्लीन भी कर देती हूँ, बट जो नीचे प्लांट्स वगैरह की साइड पानी इकट्ठा होता है ना, तो मतलब वहाँ पे ना मिट्टी वगैरह इकट्ठी हो जाती है। जैसे प्लांट्स को हम पानी देते हैं तो नीचे वो पानी निकलता है तो उसके साथ थोड़ी बहुत मिट्टी भी निकलती है, तो मतलब गंदा हो जाता है। और उसके बाद यहाँ पे मैं नहा करके आ गई थी, हेयर वॉश करा था, बेटू को भी नहलाया था, उसके साथ मैं खुद भी नहा करके आ गई थी। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैं अपनी स्किन केयर फॉलो कर रही थी। टॉवल जो था ना वो मेरा बहुत गीला गीला था क्योंकि मैं नहा करके आई थी। पहले भी मैंने हेयर्स को ऐसे टाई करा हुआ था और वाइप भी करा था, तो उसकी वजह से ना थोड़ा टॉवल इस तरह से लग रहा है गीला गीला था। और देखो कल मैं गई थी ना मार्केट, मैंने बोला था टैप एक्सटेंशन लेने के लिए, काफ़ी मैं घूमी थी, तो मैं ये नाइट बल्ब लेकर के आई थी क्योंकि बेटू को बहुत मन करता था कि, और अच्छा लग रहा था, पिंक कलर था। रात को हम ऑन कर रहे थे ना तो कर्टन्स पे इसकी पिंक पिंक सी जो लाइटिंग आ रही थी तो बहुत सुंदर लग रहा था रात के टाइम। और कोई कलर था नहीं, वैसे तो मैं येलो लेने वाली थी बट येलो कलर था नहीं, उनके पास पिंक था और ग्रीन था, तो मैंने पिंक ले लिया। और उसके बाद देखो यहाँ पे मेरी बेटी जो है वो मेरे पीछे पीछे इधर से उधर इधर से उधर घूम रही है। देखो सारे इसने गॉगल्स वगैरह निकाल दी हैं, तो अलग अलग ट्राई करके देख रही थी। और मैं यहाँ पे अपनी स्किन केयर कर रही थी। स्किन केयर में ज़्यादा कुछ नहीं करा था मैंने, सिर्फ जो टोनर होता है वो स्प्रे करा था और काजल लगाया था। वैसलीन तो पहले सबसे पहले लगा ली थी, लिप्स को मॉइस्चराइज़ करना सबसे ज़्यादा ज़रूर ज़रूरी होता है।
और उसके बाद फेस पे मैंने लगाई थी थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र, क्योंकि मैं ना नहाने से पहले स्किन को ना अच्छे से कोकोनट ऑयल से मसाज करके जाती हूँ। उसके बाद जो स्किन होती है ना वो डीप नरिश ऑल ऑलरेडी हो चुकी होती है, तो उसमें फिर बहुत ज़्यादा मतलब मेरे को मॉइस्चराइज़र की नीड होती नहीं है। वैसे भी मेरी जो स्किन है वो ऑयली है वैसे तो, बट इस सीज़न में थोड़ा सा नॉर्मल हो जाती है। और इतनी ठंड लग रही थी मेरे को, पूरे हाथ पैर मेरे ठंडे हो रहे थे क्योंकि हेयर वॉश करा था ना तो ठंड लग रही थी बहुत तेज़। बेटू को मैं बोल रही थी कि बाहर जा कर के खड़े हो जाओ अगर धूप है, बट जब तक मैं नहीं जाऊँगी वो भी नहीं जाने वाली। और थोड़े से कपड़े वगैरह थे वो भी मैंने फ़ोल्ड कर लिए थे। और उसके बाद सबसे पहले ज़रूरी था कि पैरों में मैं सॉक्स पहन लूँ, क्योंकि पैरों में मुझे बहुत ठंड लगती है ना, उसकी वजह से फिर मेरे को हेडेक स्टार्ट हो जाता है। और मैं यहाँ पे मैं ना मॉइस्चराइज़र वगैरह लगाना भूल गई थी। फेस पे तो मैंने मॉइस्चराइज़र लगा लिया था, बट हैंड्स वगैरह भी थोड़े से ड्राई हो जाते हैं, क्योंकि बार बार मेरे को है एक ना हैंड वॉश वगैरह करने की बहुत ज़्यादा गंदी हैबिट है। बार बार थोड़ी थोड़ी देर में मैं हैंड वॉश करती रहती हूँ। किचन में तो मैं जितनी देर खड़ी रहती हूँ ना उतनी देर मेरा hand wash hand wash hand wash चलता रहता है। तो थोड़े से उसकी वजह से ना हैंड्स जो है वो थोड़े से ड्राई हो जाते हैं। तो मैं मॉइस्चराइज़र लेके आई थी, वैसलीन का था, इसका जो ऊपर का ग्रिप और कैप होती है ना, मतलब जिसको हम पंप करके निकालते हैं, वो बेटू ने गिरा दी थी, जिसकी वजह से वो टूट गया था। तो ऐसे ही हमने उसमें से साइड से थोड़ा सा होल कर रखा है, वहीं से निकाल रहे थे, तो थोड़ा सा निकलने में टाइम लग जाता है उसको। और उसके बाद बस यहाँ पे आ, मैंने मॉइस्चराइज़ भी कर लिया था हाथ पैरों को, बेटू ने भी लगा लिया था अपने आप, मेरे को देख के वो भी कॉपी करती है। और उसके बाद मैं उसको दे रही थी मेडिसिन। और आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ।